घर्दोई के सांडी थाना इलाके से एक मानुता को शर्म सार कर देने वाली घटना सामने आई है यहाँ एक मानसिक दिव्यांग महिला के साथ दुशकरम का मामला सामने आया है महिला के पती की शिकायत पर पूलिस ने गाव के ही यूवक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर उसे घिरवतार कर लिया है जानकारी के नुसार सांडी थाना इलाके में यह घटना को अंजाम दिया गया है यहाँ एक यूवक ने मानसिक रूप से विक्षिप्ट महिला के घर में घुस कर उसके साथ दुशकरम किया इसके बाद आरोपी मोके से फरार हो गया पुलिस ने महिला को जोक्टरी परशिक्षन के लिए भेज दिया है दरसल गाउ के ही कुछ दूर कस्बे के नजदीक ती राहे पर एक शक्स मिठाई की दुकान लगाता है बताया जा रहा है कि घटना के वक्त वह अपनी दुकान पर गया हुआ था और घर पर उसकी मानसिक विक्षिप्ट पत्नी और बच्चा अकेले थे इसी दोरान गाउ का ही एक युवक उसके घर में घुस आया और महीला के साथ दुराचार किया महीला दुआरा शोर मचाने पर आरोपी मोके से फरार हो गया मोके पर पहुँचे लोगों ने महीला के पती को सूचना दी सूचना पाकर महिला का पती घर पहुचा और पत्नी की हालत देखकर पूलिस को सूचना दी पूलिस ने इसकी तहरीर पर गाम के ही युवक के खिलाफ दुशकर्म करने के आरूप में रिपोर्ट दर्च कर ली है एसपी अमित कुमार ठाकुर ने बताया कि आरूपी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है हमारी पत्नी के साथ उनकाम मित्मित्पुर का छोटू पड़ोसी उसने मोदाब कर बलादकार किया उसने का आप बता देंगे तो उसको नदी में फेंकने जा रहा था कुछ लोगों कुछ देखा तो उसने छोड़ कर भाड़ गया तल रोते हुए पत्री घाला होची नगन दोश्ता हुआ कि अगर आकर पूरी घटना बताई शोटू में हमारे साथ मेरे किया है गलग कर देंगे 爵 नी सांडी थाने में मांसि कृप से विच्चित मजळा के साथ बलादकार की घटनाई थी जिसमें तत्काली मुकदमादर्ज कर लिया गया गया अर अभід के तलास करके अभ्युकद छोटू जिसकी उमुरतीसं मर्स के आ सपस है उसको गिरफतार कर लिया किर गिरों perfect venue for wedding, launching and parties, Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise.